हाय फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल पे एक बार फिर से स्वागत।
तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए Rajma चावल की रेसिपी लेकर आई हूँ। Rajma चावल हर किसी को पसंद होते हैं क्योंकि वो खाने में इतने टेस्टी जो होते हैं। आज इस रेसिपी में मैंने यहाँ पर थोड़े फ़र्क तरीके से चावलों को बनाया है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी टिप्स और ट्रिक्स कि आप बिल्कुल कैसे restaurant style Rajma और चावल घर पे बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं restaurant style Rajma चावल। तो Rajma बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कप Rajma को रात भर पानी में भिगो के रखा हुआ था। तो इसे अच्छी तरह से मैंने अभी वॉश कर लिया है। आप चाहें तो छः सात घंटे के लिए इसे भिगो के रखें, बट यहाँ पर ओवरनाइट अगर आप भिगोएंगे Rajma को तो एक अच्छा रिजल्ट आएगा जब ये पक कर आएंगे तो। तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया था और इसका पानी सारा ड्रेन कर लिया। तो अब हमें सबसे पहले अपने Rajma को पका लेना है। तो यहाँ पर मैं आज प्रेशर कुकर यूज़ कर रही हूँ। प्रेशर कुकर में आप सारे Rajma डाल दीजिए। आप चाहें तो इसे पतीले में भी बना सकते हैं, बट उसमें क्या होगा कि थोड़ा टाइम ज़्यादा लेगा। प्रेशर कुकर में क्विकली हमारा Rajma गल कर मिल जाएगा। इसी के साथ थोड़े बहुत गरम मसाले डालते हैं। दो तेज पत्ते डाल दिए हैं। एक छोटा पीस मैंने यहाँ पर दालचीनी का भी डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर दो काली इलायची डाल रही हूँ, ब्लैक कार्डमम। उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर तीन हरी इलायची डाल दूँगी, ग्रीन कार्डमम, और तीन लौंग डाल दूँगी, क्लोव्स। तो यहाँ पर बेसिक गरम मसाले मैंने सारे डाल दिए हैं। अब मैं यहाँ पर तीन कप पानी डालूँगी। उसी के साथ साथ मैं स्वाद अनुसार नमक, पर स्टार्टिंग में नमक थोड़ा कम ही डालिएगा। इसे अब हमें कुक करना है तो हाई फ्लेम पे फर्स्ट विसल, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे ले आइए और पाँच से छः विसल तक आप इसको पकाइएगा। तो जब तक हमारे Rajma पक रहे हैं तो चलिए उसका मसाला भी बना के रेडी कर लेते हैं। तो देखिए, मिक्सी का एक छोटा वाला ग्राइंडर लीजिए, उसमें दो हरी मिर्च डाल दीजिए। उसी के साथ साथ एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दीजिए और चार पांच यहाँ पर लहसुन की कलियाँ डाल दीजिए। इन सबको आपको क्रश कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैं इन सबको क्रश करके ले आई हूँ, तो बस उतना काफ़ी है। तो चलिए अब हम लोग अपना मसाला बना लेते हैं। तो कढ़ाई में मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप ऑयल लिया है। ऑयल ज़्यादा कम अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा प्याज ऐसे स्लाइस कर रखा है, वो डाल दिया है। उसको हम लोग फ्राई करेंगे। जब तक फ्राई करेंगे जब तक हमारे जो प्याज हैं वो थोड़े से सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज यहाँ पर सॉफ्ट होने शुरू हो गए हैं तो मैंने यहाँ पर वन फोर टीस्पून हींग डाला है, एसफटीरा, वो ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर देगा आपके Rajma को। मिक्स कर दिया है इन सब चीज़ों को मैंने। तो इसको हम थोड़ा सा और पकाएंगे दो तीन मिनट, ताकि जो प्याज है हमारी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। मीडियम फ्लेम पे ही आपको ये सब करना है।
अब देखिए यहाँ पर प्याज हो गई है सॉफ्ट, तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ था ना मिक्सी के ग्राइंडर में, वो हमने इसमें पूरा डाल देना है। इन सबको अब हम दो से तीन मिनट पकाएंगे ताकि हर चीज़ का कच्चापन बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। पाँच छः मिनट की कुकिंग के बाद आप देखिए यहाँ पर जो प्याज है वो हल्की सी गोल्डन होनी शुरू हो गई है। इस पॉइंट पे हम लोग मसाले डालेंगे। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून ज़ीरे का पाउडर, डेढ़ टीस्पून यहाँ पर मैंने धनिए का पाउडर डाला है, एक टीस्पून भर के काश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक टीस्पून यहाँ पर मैं डाल रही हूँ लाल मिर्चों का powder. Kashmiri red chilli powder ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा कलर देगा आपके Rajma को। आधा टीस्पून यहाँ पर मैंने गरम मसाला भी डाल दिया है और दो टीस्पून मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी डाल दी है। इन सबको आपको मिक्स करना है, फ्लेम को आपको ध्यान रखना है, लो पे रखिएगा, मसाले जलने नहीं चाहिए। अच्छी तरीके से मिक्स करिए। अब इस पॉइंट पे मैं यहाँ पर दो तीन टेबलस्पून ऐसे पानी डाल देती हूँ ताकि जो मसाले हैं ना अच्छी तरीके से भुन जाएं, फ्राई हो जाए और वो जले भी ना। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आपको इस मसाले को भूनना है। तो तकरीबन इसे चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पे आपको भूनना है। बीच-बीच में एक एक टेबलस्पून पानी डालते डालते आपको अच्छी तरीके से फ्राई करना है। इन मसालों का कलर भी चेंज हो जाएगा और ऊपर जो ऑयल हमने डाला है वो भी सरफेस पे आने लग जाएगा। तो मैं इसको भून लेती हूँ तीन चार मिनट के लिए। तीन चार मिनट के बाद मैंने यहाँ पर टमाटर का प्यूरी डाला है। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को पीस लिया था, उसका प्यूरी मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अब आपको हल्का सा नमक डालना है ताकि टमाटर अच्छी तरीके से गल जाए। अच्छी तरीके से इन सबको आप मिक्स करिए, कवर कर दीजिए इसे तीन चार मिनट के लिए ताकि टमाटर अच्छी तरह से पक जाए। अब आप देखिए हमारे मसाले का कलर कितना अच्छा लग रहा है। ऑयल पूरा सरफेस पे भी आ गया है, टमाटर भी अच्छी तरीके से पक गए हैं। तो इसको तकरीबन मेरे को तीन से चार मिनट लगा है मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पर मसाला रेडी है। मैंने यहाँ पर अपने पके हुए Rajma इसमें डाल दिया है। आप देखिए Rajma बिल्कुल ओवर कुक कुछ नहीं हुआ है, बढ़िया लग रहे हैं। अच्छी तरीके से आपको इन सब चीज़ों को मिक्स करना है। तो देखिए यहाँ पर Rajma कितने अच्छे से लग रहे हैं। तो इन सबको आपको मिक्स कर देना है। हल्का सा आप Rajma जो स्पून का बैक साइड है ना उससे प्रेस कर देगा, उससे क्या होगा ना जो आपकी ग्रेवी है ना वो अच्छी थिक हो जाएगी। अब मैंने यहाँ पर आधा कप पानी और डाला है क्योंकि मेरे को ग्रेवी थोड़ा सा कम लग रहा था। तो ग्रेवी में आपको कितना पानी चाहिए वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट करिएगा। यहाँ पर हल्का सा नमक भी डाल दिया है मैंने। मिक्स कर देना है और बिल्कुल लो फ्लेम पे आपको गैस की फ्लेम को ले आना है और दस मिनट के लिए इसको आपको दम पे छोड़ देना। बिल्कुल लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए ढककर छोड़ दीजिए आप, ताकि जितना भी फ्लेवर है ना हमारी Rajma में आ जाए। तो यहाँ पर मैंने ढक दिया है दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद हमारे Rajma यहाँ पर बनकर रेडी हो गए हैं। मैंने यहाँ पर दो तीन हरी मिर्च को ऐसे डाल दिया है। लास्ट में ज़रूर हरी मिर्चों को ऐसे डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट देगा आपके Rajma में।
अब मैंने यहाँ पर दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम डाला है। टोटली ऑप्शनल है, बट मेरा मानिए आप अगर डालेंगे ना आपको खुद पता चलेगा कितना अच्छा टेस्ट देता है ये Rajma में। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है ना तो आप घर की मलाई भी इस पॉइंट में डाल सकते हैं। अब बस लास्ट में मैं यहाँ पर थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दूँगी और यहाँ पर एक टेबलस्पून ऑफ बटर डालना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये सब चीज़ें ना आपके Rajma को है ना बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। तो बस गैस को कर दीजिए ऑफ और हमारे Rajma बनकर यहाँ पर रेडी हो गए हैं। तो चलिए वहाँ पर Rajma तो बन गए हैं, उसके साथ खाने के लिए हम लोग आज बढ़िया से चावल बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने दो कप बासमती राइस लिया है, इसको अच्छी तरह से आप वॉश कर लीजिए। इस राइस को आपको सोक नहीं करना है क्योंकि आज हम इसे प्रेशर कुकर में बनाने जा रहे हैं। तो जब भी आप प्रेशर कुकर में चावलों को बनाते हैं ना, कभी भी उन्हें सोक करने का ज़रूरत नहीं है, बस अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए और पानी ड्रेन कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने कुकर में दो टीस्पून यहाँ पर डाल दिया है देसी घी।
उसी के साथ एक हरी इलायची, एक लौंग, एक छोटा पीस सिनेमन स्टिक का और एक बे लीफ तेज पत्ते का डाल दिया है। एक टीस्पून ज़ीरा डाल दिया है, उनको गर्म होने देंगे हम।
यहाँ पर एक छोटी सी प्याज थी, उसे मैंने ऐसे स्लाइस करके डाल दिया है। आज मैं यहाँ पर carrot rice बनाने जा रही हूँ। इस प्याज का हमें बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं करना है, जस्ट प्याज हमारी जो ट्रांसलूसेंट हो जाती है ना, बिल्कुल हल्की सॉफ्ट, बिल्कुल वैसी ही करना है। आधा टीस्पून यहाँ पर मैंने डाल दिया अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी हम एक मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए बहुत झटपट से बनेंगे ये चावल और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे जब आप इन्हें Rajma के साथ खाएंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप कैरेट को ऐसे लंबाई में कट कर रखा था, वो डाल दिया है। कैरेट को भी जस्ट आप एक मिनट के लिए भून लीजिए, बस उतना काफ़ी है, ज़्यादा पकाना नहीं है, कलर चेंज नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक वेजिटेबल स्टॉक। ये मैंने ऑप्शनल है, डालेंगे ना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास वेजिटेबल स्टॉक का क्यूब नहीं है तो मत डालिएगा। अगर आप लोग के पास चिकन स्टॉक है तो आप वो भी यहाँ पर डाल सकते हैं। तो ये सब आपके ऊपर है। अच्छे तरीके से मैंने उसे भून लिया था ताकि जो हमारा वेजिटेबल स्टॉक है ना वो थोड़ा सा मेल्ट हो जाए। अब यहाँ पर जो हमने वॉश करके रखे हुए हमारे चावल थे ना बासमती राइस, वो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। एक मिनट के लिए आपको बासमती राइस को भूनना है मीडियम फ्लेम पे। अब एक मिनट के बाद मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ। तो ये दो कप बासमती राइस के लिए मैंने यहाँ पर तीन कप पानी डाला है। अच्छे तरीके से मिक्स करना है, फ्लेम को आपको हाई पे रखना है। इस पॉइंट पे आप नमक डाल दिएगा, नमक कम है तो। वैसे हमने यहाँ पर वेजिटेबल स्टॉक भी डाल रखा है तो उसमें भी हल्का फुल्का नमक होता है। नमक ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि हम इसे Rajma के साथ सर्व करेंगे। मिक्स कर देना है। इसमें मैं दो हरी मिर्च भी डाल दूँगी, बहुत अच्छा फ्लेवर देती हैं वो। और थोड़े बहुत यहाँ पर मैं धनिए के पत्ते भी डाल दूँगी। बस जैसे ही उबलने लगेंगे हम इन्हें बंद कर देंगे और हाई फ्लेम पे एक विसल आते ही अपनी गैस को ऑफ़ कर देंगे।
एक विसल आने के बाद याद रखिएगा आपको गैस को ऑफ़ करना है। यहाँ पर एक विसल आने के बाद मैंने ऑफ़ कर दिया था। स्टीम खुद से चली गई है, मैंने नहीं निकाला था स्टीम को। और आप देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, एक एक दाना खिला हुआ है। इसको मैं पाँच दस मिनट के लिए बिल्कुल ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। इसको आप कम से कम पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिएगा ताकि ये हल्का सा कूल डाउन हो जाए। उसके बाद हम लोग इसे सर्व करेंगे। तो देखिए हमारा बढ़िया सा लंच कॉम्बो, या फिर आप इसे कभी भी खा सकते हैं, लंच में भी या फिर डिनर में भी, जब भी आपका मन करे आप बनाइए इसे। इसी तरीके से बनाएंगे ना, बिल्कुल गारंटी के साथ बोलती हूँ कि आप उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। इतनी अच्छी ये Rajma और चावल की रेसिपी है, बहुत ही बेस्ट कॉम्बिनेशन है। इसे मैं आज सर्व कर रही हूँ बूंदी के रायते के साथ, जो इस कॉम्बिनेशन के साथ है ना बिल्कुल परफेक्टली जाता है। बहुत अच्छी रेसिपी है, आप सब लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। थोड़े बहुत ट्रिक्स वगैरह, टिप्स वगैरह अगर आप फॉलो करेंगे, जैसे लास्ट में आप बटर डालिएगा अपने Rajma में, या फिर आप हींग को ज़रूर डालिएगा, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर देता है आपके Rajma में। और जब भी आप चावलों को कुकर में बनाएं, कभी भी उन्हें सोक नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुकर में बहुत जल्दी चावल पक जाते हैं। अगर आप उन्हें सोक करके चावलों को पकाएंगे ना कुकर में, तो वो जल्दी गल जाएंगे आपके। तो ये छोटी मोटी टिप्स हैं, आप ज़रूर फॉलो करिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। और मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे को सब्सक्राइब करके मेरे को सपोर्ट करिएगा। तो अगली और अच्छी सी रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.